पाठ 21 निबंध लेखन Essay Writing. किसी भी विषय पर सुंदर, सुगठित और सहज भाषा में अपने विचारों को व्यक्त करना ही निबंध कहलाता है। निबंध के प्रकार काइंड्स ऑफ essay विषय के प्रतिपादन की दृष्टि से निबंध को चार भागों में बांटा जा सकता है। क वर्णात्मक निबंध, ख विवरणात्मक निबंध, ग विचारात्मक निबंध, घ भावात्मक निबंध। निबंध के अंग पार्ट्स ऑफ essay निबंध के तीन अंग होते हैं। क भूमिका। किसी भी विषय की शुरुआत भूमिका से की जाती है। इसमें जिस विषय पर निबंध लिखना हो उसका परिचय दिया जाता है। ख विस्तार। इसके अंतर्गत विषय का पूर्ण विवेचन किया जाता है। ग उपसंहार। इसमें पूरे निबंध का सारांश अथवा मुख्य विचार का उल्लेख रहता है। स्वदेश प्रेम रूपरेखा। एक प्रस्तावना। दो देश प्रेम स्वाभाविक है। तीन प्रमुख देशभक्त। चार उपसंहार। प्रस्तावना। जो भरा नहीं है भावों से, बहती जिसमें रसधार नहीं, वह हृदय नहीं है पत्थर है जिसमें स्वदेश का प्यार नहीं। जिस धरती पर हमने जन्म लिया है वह हमारी मातृभूमि कहलाती है। इसी का अन्न और जल ग्रहण करके हम बड़े हुए हैं। अतः अपने देश के प्रति प्रेम होना स्वाभाविक ही है। हमारी जन्मभूमि के हमारे ऊपर अनेक उपकार हैं। अतः इसकी रक्षा करने के लिए हमें सदैव तत्पर रहना चाहिए। इसी भावना से यह कहा गया है, जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी। देश प्रेम स्वाभाविक है। देश प्रेम की भावना सभी प्राणियों में स्वाभाविक रूप से विद्यमान रहती है। यह भावना पशु पक्षियों में भी दृष्टिगोचर होती है। वे दिन भर भोजन की तलाश में चाहे जहां भटकते रहें, लेकिन शाम होते ही अपने अपने घरों में लौट आते हैं। जब पशु पक्षियों को अपनी जगह से इतना लगाव है तो मनुष्यों के हृदय में जन्मभूमि के प्रति मोह व लगाव होना स्वाभाविक ही है। वह जिस स्थान पर रहता है, चाहे कितनी भी बाधाएं या समस्याएं आएं, वह उनका सामना खुशी-खुशी कर लेता है। विश्व में कुछ स्थान ऐसे हैं जहां लोगों का जनजीवन बहुत ही कठिन है, लेकिन वहां के लोगों ने अपने आप को परिस्थितियों के अनुरूप बना लिया है और अपने देश के लिए प्राणों को न्योछावर करने को तैयार हैं।
प्रमुख देशभक्त। देश प्रेम की भावना मनुष्य को त्याग और बलिदान की प्रेरणा देती है। हमारे देश में अनेक ऐसे देशभक्तों ने जन्म लिया, जिन्होंने अपने देश की रक्षा के लिए अपने प्राणों का बलिदान कर दिया। महाराणा प्रताप, शिवाजी, रानी लक्ष्मीबाई, भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद, सुभाष चंद्र बोस, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री आदि देशभक्तों के नाम को कौन नहीं जानता। इन्होंने देश की आजादी और रक्षा हेतु अपने प्राणों की चिंता नहीं की। ऐसे देशभक्तों की स्तुति करते हुए किसी कवि ने कहा है, जो चढ़ गए पुण्य वेदी पर बिना लिए गर्दन का मोल, कलम आज उनकी जय बोल। उपसंहार। जिस देश के नागरिक कर्तव्यनिष्ठ, ईमानदार और त्यागी होते हैं, वह देश हमेशा उन्नति के पथ पर अग्रसर होता है। हमारा कर्तव्य है कि हम देश की रक्षा के लिए सदैव तत्पर रहें, सदा देश की उन्नति और हित के लिए कार्य करें। जिस मनुष्य के मन में अपने देश के प्रति लगाव नहीं है तथा वह अपने देश के महत्व को नहीं समझता है, वह मनुष्य होते हुए भी पशु के समान है। जिसको न निज गौरव तथा निज देश का अभिमान है, वह नर नहीं, नर पशु निरा है और मृतक समान है। गणतंत्र दिवस। रूपरेखा। एक, प्रस्तावना। दो, छब्बीस जनवरी का महत्व। तीन, आयोजन। चार, गणतंत्र दिवस का संदेश। पाँच, उपसंहार। प्रस्तावना। हमारे देश भारत में तीन प्रमुख राष्ट्रीय पर्व मनाए जाते हैं: स्वतंत्रता दिवस, गणतंत्र दिवस एवं गांधी जयंती। प्रतिवर्ष जनवरी महीने की 26 तारीख को गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। इसी तारीख को सन 1950 में हमारा देश गणतंत्र हुआ और इसी दिन हमारा लिखित संविधान व्यवहार में आया। गणतंत्र का अर्थ है समूह द्वारा संचालित शासन व्यवस्था। 26 जनवरी का महत्व। हमारे देश के नेताओं ने संविधान लागू करने के लिए 26 जनवरी का दिन ही क्यों चुना? इसके पीछे ऐतिहासिक कारण है। 26 जनवरी भारत के राष्ट्रीय आंदोलन का ऐतिहासिक दिन है। इस आंदोलन का इतिहास में अत्यंत महत्व है। 26 जनवरी सन 1930 को रावी नदी के किनारे पंडित जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में राष्ट्रीय कांग्रेस की अधिवेशन में पूर्ण स्वराज्य का संकल्प लिया गया था। तभी से यह दिन गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाने लगा।
गणतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद तथा प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू बने। आयोजन। गणतंत्र दिवस संपूर्ण देश में अत्यंत हर्ष और उल्लास के साथ मनाया जाता है। सभी जिला मुख्यालयों में तथा राष्ट्रीय महत्व के कार्यालयों में राष्ट्रीय ध्वज फहराया जाता है। जनसभाएँ होती हैं, नेताओं द्वारा भाषण दिए जाते हैं, राष्ट्रीय गीत गाए जाते हैं तथा विभिन्न प्रतियोगिताएँ होती हैं। भारत की राजधानी दिल्ली में इस पर्व का आयोजन तो देखते ही बनता है। इस दिन दिल्ली नवविवाहित दुल्हन की तरह सजाई जाती है। राष्ट्रपति महोत्सव के स्थान पर आते हैं और इंडिया गेट के पास पहुंचकर वहाँ राष्ट्र के प्रतीक राष्ट्रध्वज को फहराते हैं। जन गण मन राष्ट्रगान के बाद 21 तोपों की सलामी दी जाती है। इसके बाद देश के लिए वीरतापूर्ण कार्य करने वाले सैनिकों को पुरस्कारों व उपाधियों से विभूषित किया जाता है। अनेक प्रकार की झांकियाँ, अस्त्र शस्त्रों का प्रदर्शन एवं सेना का मार्च होता है। गणतंत्र दिवस का संदेश। गणतंत्र दिवस का आयोजन हमें हर वर्ष यह याद दिलाता है कि कितने शहीदों के बलिदानों के बाद हमें यह दिन प्राप्त हुआ है। हम उन शहीदों के लिए नतमस्तक होते हैं जिन्होंने हमें यह स्वतंत्रता दिलाई। गणतंत्र दिवस देश की जनता के लिए देश प्रेम, स्वाभिमान तथा पारस्परिक सहयोग का संदेश देता है। उपसंहार। हम सभी भारत माता की संतान हैं, अतः आपस में भाई भाई हैं। भले ही हम लोगों में वर्ण भेद, भाषा, धर्म या क्षेत्र भेद हो, परंतु सब भारत माँ के लाल हैं। अतः हम भारतीयों को मातृभूमि की सेवा के लिए अपने प्राण न्यौछावर करने को तैयार रहना चाहिए। गणतंत्र दिवस हमें यही याद दिलाता है। दीपावली। रूपरेखा। एक, प्रस्तावना। दो, समय तथा मनाए जाने का कारण। तीन, उत्सव का लाभ एवं परंपराएँ। चार, सावधानियाँ। पाँच, उपसंहार। प्रस्तावना। भारतीय संस्कृति विश्व की महानतम संस्कृतियों में से एक है। इसमें धार्मिकता, उल्लास, प्रेम तथा सौहार्द का विशेष स्थान है। संभवतः यही कारण है कि भारत भूमि उत्सवों की भूमि है। वर्ष भर यहाँ ऐसे त्योहार होते हैं जिनकी प्रतीक्षा प्रतिवर्ष की जाती है।
दीपों व प्रकाश का उत्सव दीपावली ऐसा ही एक त्योहार है। यह त्योहार सभी वर्ग के लोगों द्वारा विशेष उत्साह के साथ मनाया जाता है। समय तथा मनाए जाने का कारण। दीपावली का त्योहार कार्तिक मास की अमावस्या को मनाया जाता है। यह पर्व अंधकार पर प्रकाश की विजय का प्रतीक है। दीपावली मनाए जाने के कारण के पीछे यह कथा प्रचलित है कि लंका जीत राम जी जिस दिन नगर अयोध्या में थे आए, जन जन ने आनंदित होकर दिवाली के दीप जलाए। भगवान राम जब चौदह वर्ष वनवास का समय व्यतीत करके एवं रावण का वध करके अयोध्या वापस लौटे तो अयोध्या वासियों ने उनके स्वागत में घी के दिए जलाए और उल्लास के साथ उत्सव मनाया। तब से यह परंपरा चली आ रही है, जिसे हम दीपावली के नाम से जानते हैं। दीपावली का अर्थ है दीपों की अवली, अर्थात दीपों की माला। उत्सव का लाभ एवं परंपराएँ। इन दिनों मौसम बड़ा ही सुखद होता है। वर्षा ऋतु जा चुकी होती है और शरद ऋतु का आगमन होने वाला होता है। यह समय घर की साफ़ सफ़ाई के लिए उपयुक्त होता है। लोग अपने घरों की पुताई करवाते हैं और उन्हें सजाते संवारते हैं। इससे घर के कीड़े मकोड़े मर जाते हैं। दीपावली के दिन व्यापारी अपनी दुकानों को विशेष रूप से सजाते हैं। इसके पीछे यह मान्यता है कि दीपावली के रात में देवी लक्ष्मी आती हैं। दीपावली की रात में लक्ष्मी जी एवं गणेश जी की विशेष पूजा की जाती है। लोग एक दूसरे को मिठाई तथा उपहार देते हैं। दीपावली की रात में लोग अपने अपने घरों में दिए जलाते हैं तथा अंधकार को नष्ट कर देते हैं। इसके बाद लोग पटाखे छुड़ाते हैं। आकाश में रंग बिरंगे पटाखों का प्रकाश मन को मोह लेता है। सावधानियाँ। दीपावली प्रकाश का पर्व है, परंतु कुछ लोग इसमें अंधकार भरने से नहीं चूकते। पटाखों को असावधानी से जलाने के कारण अक्सर दुर्घटनाएँ घट जाती हैं, जिनसे कई लोगों के जीवन में दुख व अंधकार छा जाता है। कुछ लोगों का यह भ्रम होता है कि इस रात में जुआ खेलने से लक्ष्मी जी आती हैं, परंतु ऐसा कुछ भी नहीं होता है। इस भ्रम के कारण लोगों का बहुत नुकसान हो जाता है।
उपसंहार। दीपावली प्रकाश का पर्व है। इसे सही ढंग से मनाया जाना चाहिए। दीपावली हमें अंधकार तथा बुराइयों को नष्ट करने का संदेश देती है। हमें दीपावली की इस भावना को समझते हुए अपने जीवन में अज्ञान रूपी अंधकार को दूर करके ज्ञान रूपी प्रकाश भरना चाहिए। इससे हमारा जीवन सुख और समृद्धि से भर जाएगा। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी। रूपरेखा एक, प्रस्तावना दो, जीवन परिचय तीन, सत्य के पुजारी चार, दक्षिण अफ्रीका गमन पाँच, देश की आजादी के लिए प्रयत्न छह, उपसंहार। प्रस्तावना। भारत भूमि को समय समय पर अनेक महापुरुषों ने अपने जन्म से अलंकृत किया है। उनमें से अहिंसा और शांति का संदेश देने वाले राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के नाम को कौन नहीं जानता। इन्होंने अपने सत्य और अहिंसा के अस्त्रों से मातृभूमि की परतंत्रता की जंजीरों को उखाड़ फेंका। केवल भारतवर्ष ही नहीं, संपूर्ण विश्व उनके मानव प्रेम, कर्तव्य निष्ठा और स्वदेशानुराग को देखकर आश्चर्यचकित हो जाता है। जीवन परिचय। गांधी जी का पूरा नाम मोहनदास करमचंद गांधी था। प्यार से लोग उन्हें बापू कहकर पुकारते थे। इनका जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को गुजरात के पोरबंदर नामक स्थान पर हुआ। इनके पिता का नाम करमचंद गांधी तथा माता का नाम पुतलीबाई था। इनकी प्रारंभिक शिक्षा अपने देश में हुई। ये सन 1888 में वकालत करने इंग्लैंड गए। बैरिस्टर बनकर भारत लौटने पर इन्होंने बंबई में वकालत का कार्य प्रारंभ किया। सत्य के पुजारी। गांधी जी सत्य के सच्चे पुजारी थे। एक बार बचपन में इन्होंने सत्यवादी हरीश चंद्र नामक नाटक देखा। उस नाटक का उनके जीवन में ऐसा गहरा प्रभाव पड़ा, इन्होंने कभी भी झूठ नहीं बोला। यहाँ तक कि इसी कारण उन्हें वकालत भी छोड़नी पड़ी। एक बार की घटना है जब ये किसी छोटी कक्षा में थे। इनके विद्यालय में निरीक्षण के लिए जिला विद्यालय निरीक्षक आए। बच्चों के ज्ञान की परीक्षा के लिए उन्होंने केटल शब्द लिखने को कहा। गांधी जी ने अशुद्ध लिखा था। अध्यापक ने उन्हें नकल करने का संकेत किया, लेकिन उन्होंने नकल नहीं की।
दक्षिण अफ्रीका गमन। जब ये वकालत के कार्य में संलग्न थे, उन्हें एक फर्म के मुकदमे के कारण अफ्रीका जाना पड़ा। वहाँ भारतीयों पर किए गए अत्याचार को देखकर उनका मन द्रवित हो उठा। उन्होंने देखा कि गोरे लोग रंग भेद के कारण काले लोगों को भयंकर यातनाएँ देते हैं। उनके साथ एक घटना घटित हुई कि उन्हें फ़र्स्ट क्लास के रेल डब्बे से इसलिए उतारा गया क्योंकि वे काले थे। गांधी जी इस अपमान को सहन न कर सके। उन्होंने मन ही मन भारतीयों को अंग्रेज़ों से मुक्ति दिलाने का संकल्प किया। देश की आज़ादी के लिए प्रयत्न। ये हिंसा को पाप समझते थे। अतः इन्होंने अहिंसा का अस्त्र उठाया। इन्होंने जनता को प्रेरित किया। सत्याग्रह, आमरण अनशन, काम रोको, असहयोग आंदोलन जैसे शस्त्रों का प्रयोग किया। विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार किया। अंत में सन 1942 में अंग्रेज़ों भारत छोड़ो आंदोलन शुरू किया और 15 अगस्त सन 1947 को भारत देश स्वतंत्र हो गया। उपसंहार। दुर्भाग्य से 30 जनवरी सन 1948 को नाथूराम गोडसे नामक एक भारतीय ने गोली मारकर उनकी हत्या कर दी। आदर्श विद्यार्थी। रूपरेखा एक, प्रस्तावना। दो, आदर्श विद्यार्थी का अर्थ एवं गुण। तीन, विद्यार्थी जीवन का उद्देश्य। चार, आदर्श विद्यार्थी के कर्तव्य। पाँच, उपसंहार। प्रस्तावना। बालक माता की गोद और घर के प्रांगण में ही शिक्षा का आरंभ करता है। शैशवावस्था व्यतीत करने के बाद वह विद्या ग्रहण करने हेतु जब विद्यालय में प्रवेश करता है, तब उसका विद्यार्थी जीवन आरंभ होता है। इस समय व्यक्ति कठिन परिश्रम करके अध्ययन करते हुए भविष्य निर्माण का प्रयत्न करता है। आदर्श विद्यार्थी का अर्थ एवं गुण। विद्यार्थी शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, विद्या अर्थी, अर्थात विद्या चाहने वाला। आदर्श विद्यार्थी वह कहलाता है जो कर्तव्यों का पालन करते हुए विद्या ग्रहण करता है। उसे नम्र, जिज्ञासु, अनुशासन प्रिय और सेवाभावी होना चाहिए। विद्या से तात्पर्य केवल पुस्तकीय ज्ञान से नहीं है, उसे बाहरी वातावरण का सामान्य ज्ञान होना चाहिए। उसके ज्ञान में व्यवहारिकता होनी चाहिए। विद्यार्थी को शिक्षा प्राप्त करने में कभी आलस्य नहीं करना चाहिए। उसे हमेशा कठिन परिश्रम के लिए तैयार रहना चाहिए।
आदर्श विद्यार्थी का लक्षण बताते हुए कहा गया है, काक चेष्टा वको ध्यानम श्वान निद्रास्थैव च स्वल्पाहारी गृहस्त्यागी विद्यार्थी पंचलक्षणम। विद्यार्थी जीवन का उद्देश्य। विद्यार्थी जीवन का प्रधान उद्देश्य ज्ञानार्जन है, लेकिन इसके साथ ही विद्यार्थी को अपने शारीरिक, मानसिक विकास तथा चरित्र निर्माण पर भी ध्यान देना चाहिए। स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मन का वास होता है। यदि शरीर और मन स्वस्थ नहीं है तो वह विद्या क्या ग्रहण करेगा? विद्यार्थी के लिए चरित्र निर्माण की प्रधान आवश्यकता है। यदि चरित्र अच्छा न हो और चाहे वह विद्या से विभूषित व्यक्ति हो तो भी लोग उसे आदर की दृष्टि से नहीं देखते हैं। चरित्र निर्माण के लिए विद्यार्थियों में आत्मसंयम होना अत्यंत आवश्यक है। उनकी संगति अच्छे लोगों के साथ होनी चाहिए। आदर्श विद्यार्थी के कर्तव्य। आदर्श विद्यार्थी का कर्तव्य है कि वह एकाग्र मन से, परिश्रम से विद्या अध्ययन करे। विद्यार्थियों में गुरु के प्रति सच्ची श्रद्धा होनी चाहिए। उसे उद्दंड, उपद्रवी, कटुभाषी, अनुशासनहीन नहीं होना चाहिए। वह संस्था के नियमों का पालन करे। माता-पिता का आदर करते हुए उसकी प्रतिष्ठा बढ़ाने का प्रयत्न करे। कहने का तात्पर्य यह है कि विद्यार्थी का जीवन बड़ा ही उत्तरदायित्वपूर्ण है। इस समय छात्र को अत्यंत सावधान और सचेष्ट रहना पड़ता है। यदि वह सुख चाहता है तो उसे विद्या प्राप्त नहीं हो सकती। कहा भी गया है, सुखार्थिना कुतो विद्या, विद्यार्थिना कुतो सुखम। उपसंहार। आज चिंता का विषय यह है कि गुरु शिष्य संबंध बिगड़ता जा रहा है। छात्र अध्यापकों का सम्मान नहीं करते। कुछ अध्यापक भी सच्चे मन से पूरी कर्तव्य निष्ठा से अध्यापन कार्य नहीं करते। आजकल विद्यार्थी फैशन के पीछे भाग रहे हैं, पश्चिम सभ्यता का अनुकरण कर रहे हैं। उनमें अनुशासनहीनता बढ़ती जा रही है। आवश्यकता है कि विद्यार्थियों को सही निर्देश मिले। इसके लिए अध्यापकों के साथ-साथ अभिभावकों को भी ध्यान देना होगा, तभी देश के भावी कर्णधार तैयार हो सकेंगे और देश उन्नति को प्राप्त कर सकेगा।
दूरदर्शन का प्रभाव। रूपरेखा। एक, प्रस्तावना। दो, दूरदर्शन का उपयोग। तीन, दूरदर्शन का प्रभाव। चार, दूरदर्शन से लाभ। पाँच, दूरदर्शन से हानियाँ। छह, उपसंहार। प्रस्तावना। दूरदर्शन अर्थात टेलीविजन के युग में हमारे जीवन का आवश्यक अंग बन गया है। हमें घर बैठे ही देश विदेश में घटित होने वाली घटनाओं का पता तुरंत ही चल जाता है। इसका श्रेय टेलीविजन का आविष्कार करने वाले जॉन बेयर्ड को जाता है। दूरदर्शन का उपयोग। आधुनिक युग में दूरदर्शन के माध्यम से प्रत्येक क्षेत्र का ज्ञान प्राप्त हो रहा है। इसका उपयोग शिक्षा, साहित्य, सूचना, संगीत और मनोरंजन आदि विभिन्न क्षेत्रों में किया जा रहा है। आज हम घर बैठे ही कहानी, नाटक, गीत, संगीत, चलचित्र आदि देखकर मनोरंजन कर सकते हैं। दूरदर्शन के माध्यम से विद्यार्थियों को शिक्षित किया जा रहा है, क्योंकि दूरदर्शन पर प्रसारित होने वाले शैक्षिक कार्यक्रमों के प्रसारण से विद्यार्थियों को बहुत सुविधा प्राप्त हो जाती है। दूरदर्शन का प्रभाव। आज समाज में बच्चे, युवा, बूढ़े सभी के ऊपर दूरदर्शन का स्पष्ट प्रभाव दिखाई पड़ता है। सभी अपनी अपनी रुचि के अनुसार कार्यक्रम देखते हैं और मनोरंजन के साथ साथ ज्ञानार्जन भी करते हैं। हम देखते हैं कि दूरदर्शन हमारे परिवार का आवश्यक अंग बन गया है। इससे हमारे परिवार और समाज पर गहरा प्रभाव पड़ रहा है। इस प्रकार कुछ तो लाभदायक है और कुछ हानिकारक भी हैं। दूरदर्शन से लाभ। दूरदर्शन हमारे लिए बहुत लाभदायक है। आज के युग में यह सबसे सस्ता एवं सुलभ मनोरंजन प्रदान करता है। देश विदेश के समाचारों को जानने के साथ साथ हमें विभिन्न संस्कृति के आचार विचार की जानकारी प्राप्त होती है। दूरदर्शन के माध्यम से हम विभिन्न पर्यटन स्थलों के मनोहारी दृश्यों को देख सकते हैं। यह बच्चों की बुद्धि के विकास में सहायक है। इसके माध्यम से व्यवसायिक एवं शिक्षा संबंधी सूचनाएँ हम घर बैठे ही प्राप्त कर सकते हैं। दूरदर्शन से हानियाँ।
दूरदर्शन से हमें जितना अधिक लाभ प्राप्त होता है, उससे भी अधिक इससे हानियाँ हैं। आज दूरदर्शन के कारण ही लोगों के पास समय का अभाव हो गया है। लोगों का बहुत समय टीवी के सामने व्यतीत हो जाता है। आज दुनिया की खबरों को तो हम जान लेते हैं, लेकिन हमारे पड़ोस में क्या घटना घटित हो गई उससे अनभिज्ञ रहते हैं। इसके अलावा टीवी से निकलने वाली प्रकाश की किरणें मनुष्य की त्वचा और आँखों पर हानिकारक प्रभाव डालती हैं। आज टीवी के प्रभाव से मनुष्य का चारित्रिक रूप से पतन हो रहा है। बच्चों का मानसिक विकास तो हो रहा है, लेकिन शारीरिक विकास अवरुद्ध हो गया है, क्योंकि बच्चे खेलने कूदने की अपेक्षा टीवी पर प्रोग्राम देखना पसंद करते हैं। यह अत्यंत चिंता का विषय है कि जिन कंधों पर हमारे देश का भविष्य निर्भर होने वाला है, वे शारीरिक रूप से स्वस्थ नहीं हैं। उपसंहार, हम देखते हैं कि टेलीविजन हमारे मनोरंजन का सशक्त माध्यम है, लेकिन अत्यंत हानिकारक भी है। अतः आवश्यकता इस बात की है टेलीविजन का संयमित और नियंत्रित उपयोग किया जाए। ऐसा करने में अभिभावकों के सहयोग की भी आवश्यकता है। देशाटन रूपरेखा एक, प्रस्तावना दो, देशाटन का अर्थ तीन, देशाटन के साधनों का विकास चार, देशाटन से लाभ पाँच, देशाटन से हानियाँ छह, उपसंहार। प्रस्तावना, सैर कर दुनिया की, गाफिल जिंदगानी फिर कहाँ, जिंदगानी कर रही तो नौजवानी फिर कहाँ। मानव मन सदैव परिवर्तन का इच्छुक रहा है। जब वह एक ही स्थान पर रहकर ऊब जाता है तो उसकी इच्छा होती है कि वह अपने मन के बहलाव के लिए कहीं और जाए। वास्तव में भ्रमण का मानव जीवन में बहुत महत्व है। यह हमारे लिए वरदान स्वरूप है। देशाटन का अर्थ, देशाटन दो शब्दों के योग से बना है, देश अटन। यहाँ देश का अर्थ है स्थान और अटन का अर्थ है भ्रमण। इस प्रकार देश विदेश के विभिन्न स्थानों का भ्रमण करना देशाटन कहलाता है। मनुष्य जीवन में परिवर्तन और विविधता लाने के लिए देशाटन करता है। इससे न केवल मनोरंजन ही होता है, बल्कि ज्ञानार्जन भी होता है।
देशाटन के साधनों का विकास। मनुष्य प्राचीन काल से ही अति भ्रमणशील रहा है। उस समय देशाटन की पर्याप्त सुविधा का अभाव था, क्योंकि आवागमन के साधन इतने सुलभ नहीं थे। फिर भी लोग पैदल, घोड़े, बैलगाड़ी इत्यादि से भी भ्रमण किया करते थे। इन यात्राओं में उन्हें अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ता था। रास्ते में कभी-कभी चोर, लुटेरे लूट लिया करते थे, परंतु जैसे-जैसे सभ्यता विकसित होती गई, देशाटन के विभिन्न साधनों का विकास होता गया। आज यातायात के अनेक आधुनिक साधन, मोटर, रेल, वायुयान, जलयान आदि उपलब्ध हैं। कम समय में मनुष्य अधिक दूर तक यात्रा कर सकता है। देशाटन से लाभ। देशाटन के बिना मनुष्य सुस्त, निष्क्रिय और उदासीन बना रहता है। देशाटन से जहां एक ओर मनोरंजन होता है, वहीं दूसरी ओर स्वास्थ्य लाभ, व्यापार का लाभ, ज्ञान में वृद्धि भी होती है। देशाटन द्वारा बच्चों ने जो कुछ पुस्तकों में पढ़ा है, उसे प्रत्यक्ष रूप से देख सकते हैं। देशाटन द्वारा ही हमें विभिन्न देशों के लोगों के रहन-सहन, संस्कृति इत्यादि का ज्ञान भी होता है। देश की भौगोलिक स्थिति, जलवायु का भी पता चलता है। मनुष्यों में सद्भावना तथा विश्व बंधुत्व की भावना का विकास होता है। देशाटन करते समय ही कोलंबस ने अमेरिका की खोज की तथा वास्को डी गामा ने भारत आने के लिए छोटे मार्ग का पता लगाया। देशाटन से हानियां। देशाटन से जहां लाभ मिलता है, वहीं कुछ हानियां भी हैं। धन का अपव्यय होता है। कभी-कभी अन्य जगहों की जलवायु स्वास्थ्य के लिए हानिकारक भी होती है। यदि घूमने की आदत पड़ जाती है और किसी कारणवश मनुष्य न जा पाए तो वह एक स्थान पर रहकर कुछ करने में अपने को असमर्थ पाता है। इतना होते हुए भी हम कह सकते हैं कि देशाटन से लाभ अधिक और हानियां कम हैं। उपसंहार। अंत में हम कह सकते हैं कि मनुष्य के जीवन में विभिन्न देशों के भ्रमण का बड़ा महत्व है। अतः देशाटन करके भौगोलिक, ऐतिहासिक, पुरातत्व संबंधी, सामाजिक और राजनैतिक ज्ञान में वृद्धि करनी चाहिए। हमें विश्व की अनेक प्रकार की वस्तुओं को देखकर ईश्वर प्रदत्त मानव जीवन को सफल बनाना चाहिए।
शिक्षा की वर्तमान समस्याएँ। रूपरेखा। एक, प्रस्तावना। दो, वर्तमान शिक्षा प्रणाली। तीन, कक्षा में अधिक छात्र संख्या होना। चार, विद्यालयों में शिक्षकों का अभाव। पाँच, शिक्षकों का पतन। छह, अभिभावकों के सहयोग का अभाव। सात, उपसंहार। प्रस्तावना। शिक्षा एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत मनुष्य का संतुलित रूप से शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक विकास होता है। शिक्षा के द्वारा ही व्यक्ति के जीवन का लक्ष्य निर्धारित होता है। लेकिन आज समाज इस बहुमूल्य कार्य के प्रति सजग व गंभीर नहीं रह गया है। आज शिक्षा के क्षेत्र में अनेक समस्याएँ उभर कर सामने आ गई हैं। वर्तमान शिक्षा प्रणाली। आधुनिक युग में शिक्षा प्रणाली रोजगार परक नहीं है। भारतीय शिक्षा सैद्धांतिक अधिक और व्यवहारिक कम है। इसमें पुस्तकीय ज्ञान पर अधिक ध्यान दिया जाता है। फलतः जब बच्चे पढ़ लिख कर स्कूल से बाहर निकलते हैं तो नौकरी की एक विकट समस्या उनके सामने खड़ी हो जाती है। फलतः युवकों में आक्रोश तथा अनुशासनहीनता को प्रोत्साहन, आत्महत्या आदि की समस्या बढ़ती जा रही है। कक्षा में अधिक छात्र संख्या होना। आज प्रत्येक कक्षा में छात्रों की संख्या इतनी अधिक है कि अध्यापक उन पर ठीक से ध्यान नहीं दे पाते हैं। बहुत से विद्यालयों में बच्चों के बैठने की भी उचित व्यवस्था नहीं है। कक्षा में छात्रों की अधिक संख्या होने के कारण अध्यापक भी पढ़ाने में रुचि नहीं लेते, न ही उन्हें बच्चों की समस्याओं का पता चल पाता है। कौन से छात्र पढ़ने में कमजोर हैं, जब इसका ज्ञान अध्यापक को होगा ही नहीं तो वे उसे सही ढंग से पढ़ा कैसे पाएँगे। विद्यालयों में शिक्षकों का अभाव। आज बहुत से विद्यालय ऐसे हैं जहां योग्य व प्रशिक्षित शिक्षकों का अभाव है। कहीं-कहीं तो एक ही कमरे में दो तीन कक्षाएं एक साथ एक ही अध्यापक पढ़ाता है। कभी-कभी खेल कूद का अध्यापक विज्ञान और गणित विषय पढ़ाता हुआ नजर आता है। सरकारी विद्यालयों में जो अध्यापक नियुक्त हैं वे प्रायः विद्यालय जाते ही नहीं। सरकार को इस ओर ध्यान देना चाहिए।
शिक्षकों का पतन। प्राचीन काल में शिक्षकों की महानता को देखते हुए कबीरदास ने कहा था, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। लेकिन आज शिक्षकों ने अपनी गरिमा को खो दिया है। शिक्षक अपने कर्तव्य के प्रति उदासीन हो गए हैं। वे प्राइवेट ट्यूशनों पर अधिक ध्यान देते हैं। आधुनिक छात्र शिक्षकों को अवहेलना की दृष्टि से देखते हैं। वे शिक्षकों का सम्मान नहीं करते। अभिभावकों के सहयोग का अभाव। हमारे देश में आज भी बहुत से अभिभावक अशिक्षित व अज्ञानी हैं। इसकी वजह से वे अपने बच्चों को न तो उचित शिक्षा ही दे पाते हैं और न उनका पथ प्रदर्शन ही कर पाते हैं। अध्यापकों को उनके माता-पिता का सहयोग नहीं मिल पाता है। विद्यालय में बच्चों को जो गृह कार्य दिया जाता है, वे उन्हें पूरा नहीं करते हैं। उपसंहार। वर्तमान समय में व्याप्त शिक्षा संबंधी समस्याओं को दूर करने का प्रयास करना होगा। हमें शिक्षा व्यवस्था में परिवर्तन कर उसे मानव जीवन से संबद्ध करना होगा। शिक्षा प्रणाली को रुचिकर व व्यवसायिक बनाने का प्रयास करना चाहिए। जीवन में खेल कूद का महत्व। रूपरेखा। एक, प्रस्तावना। दो, खेल के विविध रूप। तीन, शिक्षा में खेल की आवश्यकता। चार, खेलों से लाभ। पाँच, शिक्षण संस्थाओं में खेलकूद की व्यवस्था। छह, शिक्षा और खेलकूद में समन्वय। सात, उपसंहार। प्रस्तावना। समाज में आज लोगों का जीवन इतना व्यस्त हो गया है कि वह सदैव परेशानी और चिंता में डूबा रहता है। मनुष्य के तनाव को दूर करने का एक उत्तम साधन है खेल। पहले खेल को इतना महत्व नहीं दिया जाता था, लेकिन आज के युग में सभी इसके महत्व को स्वीकार करते हैं। इसके अभाव में विद्यार्थी जीवन निष्क्रिय, आलसी व निराश हो जाता है। खेल के विविध रूप। खेल को प्रायः दो वर्गों में बांटा जा सकता है। एक, घर के अंदर खेले जाने वाले खेल। दो, घर के बाहर खेले जाने वाले खेल। घर के अंदर खेले जाने वाले खेल लूडो, कैरम, वीडियो गेम आदि हैं तथा घर के बाहर खेले जाने वाले खेलों के अंतर्गत कबड्डी खेलना, रस्सी कूदना, badminton, cricket, hockey, football, tennis आदि आते हैं। इस प्रकार हम देखते हैं कि खेल कूद का क्षेत्र बहुत व्यापक है।
शिक्षा में खेल की आवश्यकता। शिक्षा में खेल की बहुत आवश्यकता है। बच्चों का शारीरिक और मानसिक दोनों विकास होना आवश्यक है, क्योंकि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मन का वास होता है। लेकिन अगर बच्चों को केवल पुस्तकीय ज्ञान दिया जाएगा तो क्या उनका शारीरिक विकास हो सकेगा? आज बच्चों की दशा शोचनीय हो गई है, क्योंकि उनके ऊपर पढ़ाई का इतना बोझ है कि उन्हें खेलने का अवसर ही नहीं मिल पाता है। बच्चा जब पढ़ते पढ़ते थक जाता है तो उसे तरोताजा होने के लिए खेलकूद की आवश्यकता होती है। खेलने कूदने से बालक का समुचित रूप से शारीरिक विकास होता है। फलतः वह स्वस्थ होकर पुस्तकीय ज्ञान ग्रहण करने में सक्षम हो जाता है। खेलों से लाभ। खेल कूद हमारे शरीर को स्वस्थ रखने के साथ साथ मन को प्रफुल्लित और उत्साह संपन्न बनाए रखता है। खेलने वाले बच्चे आलस्य नहीं करते, उनकी बुद्धि विकसित होती है, उनके अंदर सहयोग और अनुशासन की कला विकसित होती है, ईमानदारी, न्याय आदि गुणों का विकास होता है। वे जीवन में पराजय को भी स्वीकार करना सीखते हैं। वे विभिन्न प्रकार के वातावरण में अपने को समायोजित करने का ढंग सीखते हैं। उनके अंदर धैर्य व साहस का विकास होता है। संक्षेप में हम कह सकते हैं कि व्यक्तित्व के विकास के लिए जिन गुणों की आवश्यकता होती है, वह सब खेल द्वारा संभव हैं। इस प्रकार हम देखते हैं कि खेल के द्वारा बालक का शारीरिक, मानसिक, नैतिक, आध्यात्मिक विकास होता है। शिक्षण संस्थाओं में खेलकूद की व्यवस्था। शैक्षिक जीवन में खेलकूद का महत्वपूर्ण योगदान है, इसलिए विद्यालयों में बच्चों के खेलकूद की समुचित व्यवस्था होनी चाहिए। हर्ष का विषय यह है कि आज विद्यालयों में इस बात का ध्यान रखा जा रहा है। लगभग सभी विद्यालयों में खेल का मैदान और खेल का सामान होता है। आजकल खेल-खेल में बच्चों को शिक्षा देने का प्रयास भी किया जा रहा है। शिक्षा और खेलकूद में समन्वय। शिक्षा और खेलकूद के बीच में उचित समन्वय होना चाहिए, क्योंकि अगर केवल खेलकूद पर ही विशेष बल दिया जाएगा तो बच्चे पढ़ाई में मन ही नहीं लगाएँगे। जिस प्रकार हमेशा पढ़ना अच्छा नहीं है, उसी प्रकार हमेशा खेलना भी ठीक नहीं है। इसलिए पढ़ाई व खेल दोनों पर ही ध्यान दिया जाना चाहिए। पढ़ने और खेलने का समय निर्धारित होना चाहिए और उसका पालन अवश्य करना चाहिए। पढ़ाई के समय मन लगाकर पढ़ें और खेलने के समय खेलें, तभी बच्चों का सर्वांगीण विकास संभव हो सकेगा।
उपसंहार। स्पष्ट है कि शिक्षा में तथा बच्चों के सर्वांगीण विकास में खेलकूद का महत्वपूर्ण योगदान है। अतः विद्यालयों में इसकी समुचित व्यवस्था होनी चाहिए। लेकिन बहुत से ऐसे विद्यालय हैं जहां खेलकूद पर बिल्कुल ध्यान नहीं दिया जाता। सप्ताह में अगर 40 पीरियड पढ़ाई का होता है तो एक पीरियड खेल का होता है। ऐसे में बच्चों का समुचित विकास कैसे होगा? अतः सरकार को तथा विद्यालय प्रबंधकों को इस ओर अवश्य ध्यान देना चाहिए। जब देश के भावी कर्णधार सुशिक्षित और श्रेष्ठ हों, तभी देश का भविष्य भी उज्जवल होगा। प्राकृतिक प्रकोप, सुनामी लहरें। रूपरेखा एक, प्रस्तावना। दो, सुनामी की उत्पत्ति। तीन, सुनामी का इतिहास। चार, सुनामी रोकने के उपाय। पाँच, उपसंहार। प्रस्तावना। सुनामी जापानी भाषा का एक शब्द है, जहां अत्यधिक भूकंप आने के कारण वहां के लोगों को बारंबार इस प्रकोप का सामना करना पड़ता है। हिंद महासागर में आए इस सुनामी तूफान ने चार अरब वर्ष पुरानी पृथ्वी में ऐसी हलचल मचा दी कि इंडोनेशिया, मलेशिया, थाईलैंड, अंडमान एवं निकोबार, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, केरल, श्रीलंका और मालदीव तक के सारे तटीय क्षेत्रों को तबाही का मुंह देखना पड़ा। मछलियां पकड़कर आजीविका कमाने वाले कई सौ मछुआरे इस प्रलय सरीखी बाढ़ का शिकार बन गए। अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूहों में स्थित वायुसेना के अड्डे को भयंकर क्षति पहुंची तथा सौ से अधिक वायुसेना के जवान, अधिकारी और उनके परिजन काल में समा गए। नौसेना के जलयान बंधी हुई रस्सियों के टूट जाने से तो बच गए, किंतु चार नागरिक जहाज क्षतिग्रस्त हो गए। सुनामी की उत्पत्ति। सुनामी की उत्पत्ति वस्तुतः समुद्र तल में भूकंप आने से होती है। समुद्र के अंदर भूकंप ज्वालामुखी विस्फोट अथवा भूस्खलन के कारण आता है। यदि बड़े स्तर पर पृथ्वी की सतह खिसकती है तो इससे सतह पर 50 से 100 फीट ऊंची तरंगे 800 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से तटों की ओर दौड़ने लग जाती हैं और पूर्णिमा की रात्रि को तो यह और भी भयंकर रूप धारण कर लेती हैं। यह प्राकृतिक प्रकोप 26 दिसंबर 2004 को अरबों की संपत्ति और लाखों लोगों को लील गया।
सुनामी का इतिहास। प्रसिद्ध इतिहासकार जॉर्ज रूक्स के अनुसार इराकी यही समझते हैं कि पृथ्वी एक चपटी सी धरती है, जिसके ऊपर आसमान है और नीचे मृतकों का संसार है। इसी से यह प्रथा बन गई कि मृतकों की कब्रें धरती में बनाकर उनके लिए खाने पीने का सामान और अन्य वस्तुएँ रख दी जाएँ, ताकि मृतक पुनः जाग उठें तो उसे किसी वस्तु की परेशानी न हो। उस समय के लोगों के कई देवता थे। प्राचीन मिस्र में तो शासक की मृत्यु से पूर्व ही भूमिगत प्रासाद बनवा दिया जाता था। उनके शव मसालों का प्रयोग करके सुरक्षित कर लिए जाते थे। भूमिगत प्रासादों में सभी प्रकार का खान पान का सामान, फर्नीचर, शासक के प्रयोग की सभी वस्तुएँ रख दी जाती थीं। मध्य एशिया में शासकों के निधन पर उनकी बेगमों, मंत्रियों और अन्य सेवकों तथा घोड़ों को जीवित दफन कर दिया जाता था। खुदाई से इन तथ्यों की पुष्टि हो चुकी है। हमारे भागवत पुराण में भी इस प्रलय का उल्लेख मिलता है। उसके अनुसार पंजाब में मारकंडा नदी ने विध्वंस का तांडव किया था। एक मछली ने एक ऋषि को अपनी भविष्यवाणी में इससे अवगत कराया था। जब सृष्टि नष्ट हो रही थी तो मनु भगवान ने एक नौका पर यात्रा करके सब प्राणियों के एक एक जोड़े को बचा लिया था। इतिहासकारों का ऐसा मानना है कि ईसा के जन्म से पंद्रह सोलह सौ वर्ष पूर्व भयंकर वर्षा से ऐसी बाढ़ आई और समुद्र में तूफान आ गया, जिसके फलस्वरूप पंजाब में हड़प्पा के अतिरिक्त कई और नगर नष्ट हो गए। इसी विनाशकारी प्रलय ने मोहनजोदाड़ो, राजस्थान और गुजरात के अतिरिक्त दिल्ली व उत्तर प्रदेश के कुछ क्षेत्रों को नष्ट कर डाला था। उस समय मोहनजोदाड़ो एक महान संस्कृति का गढ़ था और यह संस्कृति सिंधी से गुजरात तक के तटीय क्षेत्रों के अतिरिक्त पंजाब, दिल्ली और उत्तर प्रदेश के कुछ प्रमुख नगरों तक फैली हुई थी। मोहनजोदाड़ो में अंतिम विनाशकारी लीला 1500 ईसा पूर्व में हुई थी। वैज्ञानिकों के अनुसार यह सृष्टि कई बार नष्ट हुई और कई बार निर्मित हुई। डायनासोर सरीखे जीव जो करोड़ों वर्ष पूर्व सृष्टि में थे, अब नहीं मिलते और उनकी अस्थियों के ढांचे पत्थरों का रूप ले चुकी हैं। अब युग परिवर्तनशील है और इसका कारण ऐसी ही प्रलय बन जाया करती है। तत्कालीन सुनामी आपदा हमारी प्रबंधन की कमजोरी को उजागर करती है, जिसने पृथ्वी को उसकी धुरी पर फिरकी की तरह नचाकर एशिया महाद्वीप का मानचित्र सदा के लिए परिवर्तित करके रख दिया।
यूएस जियोलॉजिकल सर्वे के विशेषज्ञ केन हडनर के अनुसार सुमात्रा द्वीप से 250 किलोमीटर दक्षिण पूर्व में समुद्र तल के नीचे आए इस भूकंप की तीव्रता रिक्टर पैमाने पर 9 के लगभग थी। यह भूकंप इतना शक्तिशाली था कि इसने कई छोटे बड़े द्वीपों को 20-20 मीटर तक अपने स्थान से हिलाकर रख दिया। सुनामी रोकने के उपाय। यदि भारत अथवा एशिया के क्षेत्र में कहीं भी महासागर की तलहटी में होने वाली भूगर्भीय हलचलों के आंकलन की चेतावनी प्रणाली विकसित होती तो इस त्रासदी से पहले बड़ी संख्या में हुई जान माल की क्षति को कम किया जा सकता था। वास्तव में प्राकृतिक प्रकोप को रोक पाना मानवों के हाथ में नहीं है, फिर भी यथा समय सूचना देकर बचने की कुछ तो व्यवस्था की जा सकती है। यद्यपि इन सुनामी तरंगों की जानकारी उनके उठने से एक घंटा पूर्व ही अर्थात सात बजकर पचास मिनट पर भारतीय वायुसेना के प्रमुख को मिल चुकी थी कि कार निकोबार का वायुसेना बेस जलमग्न हो चुका है। तथापि इसके 41 मिनट बाद मौसम विभाग ने इस विनाशकारी समुद्री हलचल की खबर दी। यदि समय पर चेताया जाता तो इतनी जानें तो न जाती। उपसंहार। भारत में आए सुनामी भूकंप से विध्वंस एक राष्ट्रीय क्षति है जिसने संसार को अपना भयावह रूप दिखाकर चौंका दिया। ऐसी आपदाओं से निपटने के लिए विश्व के सभी संगठनों को आगे आना चाहिए, जिससे हम ऐसी त्रासदी से उभर सके। भ्रष्टाचार। रूपरेखा। एक, प्रस्तावना। दो, समाज में व्याप्त भ्रष्टाचार। तीन, भ्रष्टाचार विकास में बाधक। चार, भ्रष्टाचार पनपने का कारण। पांच, भ्रष्टाचार दूर करने के उपाय। छह, उपसंहार। प्रस्तावना। भ्रष्टाचार दो शब्दों के योग से बना है, भ्रष्ट आचार। भ्रष्टाचार का शाब्दिक अर्थ है नीच आचरण। विकासशील भारत में जनसंख्या वृद्धि की समस्या के बाद यदि कोई बड़ी समस्या है तो वह है भ्रष्टाचार। भ्रष्टाचार यानी ऐसा आचरण जो स्वार्थपरता से शुरू होकर दूसरों के अहित पर समाप्त होता है। भ्रष्टाचारी व्यक्ति स्वार्थ में अंधा होकर यह भूल जाता है कि वह अपनी कुकृत्यों से न जाने कितनों के दिलों को ठेस पहुंचा रहा है और न जाने कितनों को उस श्रेणी में खड़ा कर रहा है जिसमें वह स्वयं है।
समाज में व्याप्त भ्रष्टाचार। आज चारों तरफ एक ही आवाज सुनाई देती है, पैसा फेंको, काम करवा लो। आज के भारतीय मानव ने अपने उस आदर्श को भुला दिया है जिसके अनुसार धन उसके लिए अस्थायी और तुच्छ था। भ्रष्टाचार आज हर जगह अपने पांव फैला चुका है। चपरासी से लेकर बड़े पद पर बैठा हुआ अधिकारी और नेता सब इसके शिकार हैं। परिणाम जो होना था सबके सामने है। मेहनत करके पेट भरने वाले पिस रहे हैं तथा भ्रष्टाचारी समाज में प्रतिष्ठित एवं ऊंचे पदों पर बैठे हैं। जब तक आप रिश्वत नहीं देंगे तब तक आपके छोटे से कार्य को भी पूरा होने में महीनों लग जाएंगे। लेकिन रिश्वत का कमाल देखिए, रिश्वत दीजिए और बड़े से बड़ा कार्य भी पल भर में हो जाएगा। भ्रष्टाचार का ही परिणाम है कि निर्माणाधीन भवन मजदूरों की मौत का कारण बन जाते हैं। पुल का उद्घाटन होने से पहले ही उसमें दरार पड़ जाती है। योग्य व्यक्ति बेरोजगारों की पंक्ति में खड़ा हुआ है और अयोग्य मजे से सरकार का कोष खाली कर रहे हैं। आज स्वार्थी लोग रिश्वत को उपहार का नाम देने लगे हैं, किंतु ऐसा कोई उपहार जो स्वार्थ पूर्ति के लिए दिया जाए भ्रष्टाचार ही कहलाएगा। भ्रष्टाचार विकास में बाधक। आजकल ट्रकों पर एक कहावत अक्सर लिखी हुई मिली है, सौ में से निन्यानवे बेईमान, फिर भी मेरा भारत महान। क्या यह कहावत आज के भ्रष्टाचारी युग में उचित नहीं है? व्यंग्य में कही गई बात आज सत्य साबित हो रही है। क्या यह कहावत उनकी नजरों से नहीं निकलती या फिर वे इसे देखना नहीं चाहते? जो भ्रष्टाचारी हैं वे इसका मतलब नहीं समझते या मतलब समझकर भी अनजाने बनते हैं। कारण जो भी हो, उनके बुरे कर्म का नतीजा बेकसूर भारत को भुगतना पड़ रहा है। भारत का नाम विश्व में कलंकित हो रहा है। इस बुरे काम का असर जन सामान्य से लेकर देश के विकास में भी बाधा उत्पन्न कर रहा है। भ्रष्टाचार पनपने का कारण। भ्रष्टाचार पनपने का सर्वप्रथम कारण ही स्वार्थ है। स्वार्थ के बाद दिखावा इसका प्रधान कारण है। आजकल हर व्यक्ति अपने आप को श्रेष्ठ दिखाने के प्रयत्न में वह यह भूल जाता है कि वह क्या कर रहा है, क्या नहीं। इसके अतिरिक्त आज के मानव ने अपनी आवश्यकताओं को इतना अधिक बढ़ा लिया है कि वह इनकी पूर्ति के लिए औरों का शोषण करता है।
भ्रष्टाचार के लिए वे लोग भी उत्तरदायी हैं जिनको भगवान ने छप्पड़ फाड़ कर दिया है, लेकिन उनके पास संतोष नहीं है। भ्रष्टाचार पनपने के पीछे दोषी कौन है? क्या रिश्वत लेने वाला, देने वाला या रिश्वत देने के लिए प्रोत्साहित करने वाला? इसके लिए सभी दोषी हैं। यदि देने वाला देगा नहीं तो लेने वाला लेगा कहाँ से? यदि भ्रष्टाचार के विरुद्ध हम आवाज नहीं उठा सकते तो यह भी हमारी ही कमजोरी है। यदि गहराई से सोचा जाए तो किसी न किसी रूप में हम अपने आप को भी इसके लिए उत्तरदायी पाएँगे। भ्रष्टाचार दूर करने के उपाय। यदि हम भ्रष्टाचार को समाप्त करना चाहते हैं तो पहले स्वयं को समझाना पड़ेगा। उसके बाद एक ऐसा जन आंदोलन चलाना पड़ेगा जो भ्रष्टाचारियों का समूल नाश कर दे। भ्रष्टाचार की समाप्ति से ही देश, मानवता और आदर्शों की रक्षा हो सकती है। नहीं तो वह दिन दूर नहीं है जब भ्रष्ट लोग यहाँ तक गिर जाएँगे कि वे देश को भी बेच कर खा जाएँगे। ऐसी स्थिति आने से पहले हमें सतर्क हो जाना है, अन्यथा पश्चाताप करने के अतिरिक्त हमारे पास कुछ भी न बचेगा। समस्त भारतीय जनमानस इस रोग से त्रस्त हैं, किंतु इसके निदान के लिए पहल कर पाने की हिम्मत नहीं जुटा पाता। उपसंहार। हाल ही में एक गांधीवादी विचारक अन्ना जी ने जब इसे दूर करने के लिए लोगों में अलग जगानी शुरू की तो समस्त जन सैलाब सड़कों पर उतरकर उनका साथ देने के लिए खड़ा हो गया। यह इस बात को सिद्ध करता है कि इस भ्रष्टाचार से त्रस्त तो सभी हैं, किंतु इसे दूर करने का साहस नहीं कर पा रहे हैं। यह सोचने वाली बात है कि हम में से ही किसी न किसी को अन्ना बनकर लोगों की अगुवाई इस भ्रष्टाचार नामक बीमारी को दूर करने के लिए करनी पड़ेगी। प्रातःकाल का भ्रमण। रूपरेखा एक, प्रस्तावना। दो, प्रातःकाल का भ्रमण। तीन, प्रातःकाल घूमने के स्वास्थ्य लाभ। चार, प्रातःकाल की मनस्थिति। पाँच, उपसंहार। प्रस्तावना। महाकवि कालिदास का कथन है, शरीर धर्म सभी कामों का पहला साधन है। अर्थात सब कामों को छोड़कर पहले शरीर रक्षा पर ध्यान देना चाहिए। आत्मा भी स्वस्थ शरीर में ही रहती है। शरीर रक्षा के अनेक साधन हैं। वे हैं व्यायाम। व्यायामों में प्रातःकाल का भ्रमण सर्वोत्तम साधन है।
प्रातःकाल का भ्रमण। खेल भी व्यायाम के अच्छे साधन हैं, किंतु देशी खेलों को छोड़कर क्रिकेट इत्यादि अंग्रेजी खेलों में धन की आवश्यकता होती है। फिर देशी या विदेशी खेलों के लिए साथियों की आवश्यकता होती है, किंतु भ्रमण के लिए न धन की आवश्यकता होती है और न साथियों की। प्रातःकाल का भ्रमण मनुष्य बिना किसी धन के व्यय और बिना साथी के कर सकता है। प्रातःकाल के भ्रमण का सर्वोत्तम समय ब्रह्म मुहूर्त अर्थात चार पांच बजे उठकर और शौचादि नित्य क्रिया से निश्चिंत होकर उषा काल में अर्थात सूर्योदय होने से पहले घूमना चाहिए। सूर्योदय होने पर सूर्य की किरणें ऑक्सीजन को सोख लेती हैं। घूमने का सबसे अच्छा स्थान वह है जहां हरियाली हो, हरी घास हो। हरी घास पर घूमने से आंखों को लाभ होता है। हरियाली भी आंखों के लिए लाभदायक है। अतः पार्कों, बाग बगीचों में घूमना चाहिए। जहां बाग बगीचे न हो वहां उन सड़कों के किनारे घूमना चाहिए जिनके दोनों ओर वृक्ष हों। नदी के किनारे पर घूमना लाभदायक और आनंददायक होता है। प्रातःकाल घूमने के स्वास्थ्य लाभ। प्रातःकाल घूमने से स्वास्थ्य लाभ के साथ-साथ मन भी बहुत प्रसन्न होता है। फलों से लदे हुए वृक्षों को देखकर हमें परोपकार करने की शिक्षा मिलती है। हमारा मन सोचने लगता है कि वृक्ष स्वयं धूप, जाड़ा, बरसात सहकर फल पैदा करते हैं और उन्हें स्वयं न खाकर दूसरों को देते हैं। घूमने से शरीर में फुर्ती आती है, मुख तेजपूर्ण हो जाता है, मन प्रसन्न रहता है, काम में मन लगता है, शरीर का प्रत्येक अंग पुष्ट हो जाता है। प्रातःकाल का भ्रमण स्वयं मनुष्यों के लिए तो लाभदायक है ही, किंतु रोगियों के लिए विशेष लाभदायक है। रोगियों के लिए प्रातःकाल का भ्रमण संजीवनी औषधि के समान है। प्रातःकाल घूमने से रोगी की पाचन क्रिया ठीक हो जाती है और पाचन क्रिया के ठीक होने पर सब रोग दूर चले जाते हैं और शरीर स्वस्थ हो जाता है। अतः एक वैद्य या डॉक्टर रोगी को प्रातःकाल घूमने की सलाह देते हैं। प्रातःकाल का घूमना विद्यार्थियों के लिए विशेषकर लाभदायक है। प्रातःकाल घूमने से उसका मस्तिष्क, दिमाग तरोताजा हो जाता है। पढ़ने में मन खूब लगता है।
प्रातःकाल की मनस्थिति। भ्रमण करने जाने से पूर्व हमको सारी चिंताओं को घर पर ही छोड़ देना चाहिए। चिंताओं के रहने पर भ्रमण का आनंद नष्ट हो जाता है। भ्रमण करते समय हमें तंग कपड़े नहीं पहनने चाहिए। तंग कपड़ों के पहनने से प्रातःकाल की शीतल मंद सुगंध वायु हमारे शरीर को सुख नहीं दे सकेगी। वास्तव में यह वायु ही लाभदायक होती है। उपसंहार, यदि हम चाहते हैं कि हम जीवन पर्यंत निरोग रहें और वैद्य डॉक्टरों के पास नहीं जाना पड़े तो हमें नियम पूर्वक प्रातःकाल के भ्रमण का आनंद लेना चाहिए। चीड़ के वृक्षों के नीचे घूमने से तपेदिक तक के रोगी निरोग हो जाते हैं। फिर साधारण रोगी तो प्रातःकाल भ्रमण से अवश्य ही सदा निरोग रहेंगे। बादल की आत्मकथा। रूपरेखा एक, प्रस्तावना दो, बादल के पिता समुद्र एवं सूर्य का वार्तालाप। तीन, बादल की परोपकारी भावना। चार, बादल के जीवन का महत्वपूर्ण अध्याय। पाँच, बादल का परोपकारी रूप। छह, उपसंहार। प्रस्तावना। भीषण गर्मी पड़ रही थी। लू के थपेड़े बुरी तरह लग रहे थे। छोटी नदियाँ, उथले तालाब, कम गहरे कुएँ सूख गए थे। आकाश की ओर देखते देखते किसानों की आँखें पथरा गई थीं, किंतु बरसने वाले बादल आने का नाम नहीं लेते थे। एक दिन मैं छत पर बैठा हुआ था। काले काले बरसाने वाला बादल दिखाई दिया। मैंने कहा, बादल राजा, यदि तुम जीवन जल बरसा दो तो लोगों में जीवन आ जाए। बादल ने गरज कर मानो डंडा मारकर कहा, कह तो दिया, बादल राजा बरस जाओ। क्या तुमने कभी मेरे जीवन के विषय में भी जानने का कष्ट किया है? मैंने कहा, यह तो नहीं किया, मैं तुम्हारे विषय में कुछ नहीं जानता। बादल ने कहा, अच्छा सुनो, मैं ही तुम्हें अपनी आत्मकथा सुनाता हूँ। बादल के पिता समुद्र एवं सूर्य का वार्तालाप। सृष्टि के आरंभ में ही मेरा जीवन हो गया था। महाकवि कालिदास ने तो मुझे विश्वविख्यात पुष्कर आवर्तक वंश का बताया है और मुझे इंद्र का प्रधान पुरुष कहा है, किंतु सच बात यह है कि मैं समुद्र का पुत्र हूँ। ऐसी ही गर्मी का दिन था। मैं अपने पिता समुद्र की गोद में अटखेलियाँ कर रहा था।
इसी समय सूर्य ने मेरे पिताजी से कहा, तुम अपने प्यारे बेटे को कुछ समय के लिए मुझे दे दो। पिताजी ने पूछा, तुम इस बालक का क्या करोगे? यह बहुत कोमल है, तुम्हारे तेज ताप को कैसे सहेगा? सागर, यह तुम्हारा बेटा मेरे ताप को सह सकता है। यह संसार का बड़ा उपकार करेगा। भीषण गर्मी से तपे हुओं को यह शीतलता प्रदान करेगा। खेतों में अमृत बरसाएगा, अन्न पैदा होगा। अन्न पाकर लोगों के प्राण बचेंगे। सूखे वृक्षों को हरा कर देगा। संसार तुम्हारी मेरे यश गाएगा, सूर्य ने कहा। बादल की परोपकारी भावना। सूर्य की बात सुनकर पिताजी ने मुझसे पूछा, कहो बेटा, सूर्य के साथ जाओगे? इसके प्रखर तेज को सह लोगे? मैंने उत्तर में कहा, पिताजी, मैं परोपकार के लिए सब कुछ सह लूँगा, अपना सब कुछ लुटा दूँगा, प्राणों की बलि दे दूँगा। मेरे वचनों को सुनकर पिताजी फूले नहीं समाये। उन्होंने कहा, तू धन्य है, जा, संसार का उपकार कर, अपना और अपने साथ साथ मेरा नाम कर। यह कहकर उन्होंने मुझे सूर्यदेव को सौंप दिया। बादल के जीवन का महत्वपूर्ण अध्याय। अब मेरे जीवन का महत्वपूर्ण अध्याय आरंभ होता है। सूर्य ने चमत्कारी काम करना आरंभ कर दिया। उसने मेरे कोमल शरीर पर अपनी किरणों का तेज इस प्रकार फेंका कि मैं बहते हुए पानी के स्वरूप को छोड़कर भाप बन गया। हवा ने मुझे उड़ाया और सदा सदा के लिए मुझे अपने घर से अलग कर दिया। अपने इस नए रूप को देखकर अब मैं दुख सुख के झूले में झूलने लगा। बादल का परोपकारी रूप। मैं हवा के झोंकों के साथ घूमने लगा। मैं इधर-उधर भटकता रहा। मैं अकेला और असहाय था। मैं जब अपने अकेलेपन और सूनेपन से दुख का अनुभव कर रहा था, तभी सूर्यदेव ने मेरी पीठ थपथपाते हुए कहा, बादल, अब तुम्हारा समय आ गया है। अब तुम अपनी परोपकार वृत्ति का परिचय दो। मैं तैयार हो गया। मैं भाप से पानी में बदल गया। मैंने लू के थपेड़ों से जले हुए लोगों को शीतलता दी, धरती की प्यास बुझाई, किसानों को आशा बंधाई, सूखे पेड़ों को हरा कर दिया, मोरों को नया स्वर और मनोहारी नाच दिया, कोयल को मधुर कंठ दिया। उपसंहार। सूर्य से मेरा सदा सदा के लिए समझौता हो गया। सूर्य मुझे समुद्र से खींचेगा, मुझे भाप का रूप देगा और मैं भाप के रूप को छोड़कर पानी बनकर सदा परोपकार करता रहूँगा।
कंप्यूटर बिन सब सून। रूपरेखा एक, प्रस्तावना। दो, कंप्यूटर का उपयोग। तीन, कंप्यूटर की सरकारी विभागों में उपयोगिता। चार, कंप्यूटर में इंटरनेट का महत्व। पाँच, उपसंहार। प्रस्तावना। आज का युग विज्ञान का युग है। विज्ञान ने हमें अनेक चमत्कारी वस्तुएँ प्रदान की हैं। इनमें कंप्यूटर की धूम है। लगता है कंप्यूटर के बिना हमारा जीवन सूना है। इंटरनेट ने कंप्यूटर के उपयोग को और भी बढ़ा दिया है। कंप्यूटर का उपयोग। कंप्यूटर आज कोई अनोखी चीज नहीं रह गया है। आज प्रत्येक दफ्तर, प्रत्येक घर में कंप्यूटर का प्रवेश हो चुका है। अब तक जो इसके प्रयोग से बचते थे, अब वे भी इसका उपयोग कर रहे हैं। अब तो कंप्यूटर को कम शिक्षित भी भली भांति चला लेते हैं। प्राथमिक कक्षाओं के विद्यार्थी भी इसे बड़ी आसानी के साथ संचालित कर लेते हैं। कंप्यूटर की सरकारी विभागों में उपयोगिता। कंप्यूटर लगभग सभी क्षेत्रों में कार्यरत हैं। बैंकों, दफ्तरों, स्कूलों, टिकट आरक्षण केंद्रों, बिजली, टेलीफोन, पुस्तक प्रकाशन आदि सभी क्षेत्रों में यह कंप्यूटर अपना कमाल दिखा रहा है। कंप्यूटर ने दफ्तरों को फाइलों के झंझट से मुक्ति दिला दी है। बैंक भी अपने ग्राहकों के खातों का संचालन कंप्यूटर की मदद से कर रहे हैं। कंप्यूटर लंबी लंबी गणनाएँ चंद सेकंडों में कर देता है। कंप्यूटर सारे रिकॉर्ड रखता है तथा बटन दबाते ही उन्हें स्क्रीन पर दर्शा देता है तथा उसका प्रिंट भी आसानी से निकल आता है। हवाई जहाज, रेलगाड़ी आदि की सीट का आरक्षण घर बैठे कंप्यूटर से हो जाता है। अब स्टेशन की खिड़की के आगे लंबी लाइन लगाने के झंझट से छुटकारा मिल गया है। पुस्तकों के प्रकाशन का सारा काम कंप्यूटर आसानी से निपटा देता है। इस पर बेहतरीन डिजाइन उपलब्ध हो जाते हैं। कंप्यूटर में इंटरनेट का महत्व। इंटरनेट के मेल ने कंप्यूटर की उपयोगिता को बहुत बढ़ा दिया है। अब विश्व भर की कोई भी जानकारी कंप्यूटर से पाई जा सकती है। यह विश्व सूचना का जाल है। बस माउस क्लिक कीजिए और वांछित जानकारी सामने आ जाती है। अब तो पत्र लिखने के झंझट से भी छुटकारा मिल जा रहा है। ईमेल द्वारा कंप्यूटर पर आप ब्लॉग बनाकर किसी के साथ बातचीत कर सकते हैं। कंप्यूटर की मनोरंजन की दुनिया में भी काफी बड़ी भूमिका है। इस पर तरह-तरह के खेल खेले जा सकते हैं। मनचाही फिल्म देखी जा सकती है। कंप्यूटर की सहायता से पुलिस अपराधियों को पकड़ने में सफल हो रही है।
उपसंहार, जीवन का शायद ही कोई क्षेत्र कंप्यूटर की पहुँच से बाहर हो। यह हमारे जीवन का अभिन्न अंग बन गया है। कंप्यूटर के बिना जीवन की कल्पना तक नहीं की जा सकती। कंप्यूटर के बिना जीवन सूना सूना प्रतीत होता है। विज्ञापनों से घिरा हमारा जीवन। रूपरेखा एक, प्रस्तावना। दो, विज्ञापनों के उद्देश्य। तीन, विज्ञापनों का हमारे जीवन पर प्रभाव। चार, विज्ञापनों से लाभ एवं हानि। पाँच, उपसंहार। प्रस्तावना, आज का युग विज्ञापन का युग है। जिस ओर दृष्टि डालो, विज्ञापन नजर आते हैं। चाहे दूरदर्शन के कार्यक्रम हो अथवा सड़कों के चौराहे हों, चारों ओर विज्ञापनों की भरमार है। प्रत्येक कार्यक्रम से पहले, बीच में तथा अंत में विज्ञापन दिखाए जाते हैं। विज्ञापनों के लिए कार्यक्रमों में ब्रेक लिया जाता है। कभी-कभी तो यह ब्रेक बोरियत पैदा करने लगता है। विज्ञापनों का उद्देश्य। विज्ञापनों का उद्देश्य होता है उपभोक्ताओं को नए-नए उत्पादों से परिचित कराना। उत्पादक अपने उत्पादों में कुछ न कुछ परिवर्तन करते रहते हैं तथा उसके नए-नए रूप बाजार में उतारते रहते हैं। कई बार इन उत्पादों के गुणों को बहुत बढ़ा चढ़ाकर प्रचारित किया जाता है। तब ये विज्ञापन उपभोक्ताओं को भ्रमित करने का काम करते हैं। ऐसे विज्ञापनों पर रोक लगाने की जिम्मेदारी सरकार की है। विज्ञापनों का हमारे जीवन पर प्रभाव। विज्ञापनों का हमारे जीवन पर बहुत प्रभाव पड़ता है। हम विज्ञापनों के आकर्षण जाल में फंस जाते हैं और विज्ञापित वस्तु को खरीदने के लिए लालायित हो जाते हैं। कई बार हमें नए-नए उत्पादों का पता विज्ञान के माध्यम से ही चलता है। वैसे विज्ञापनों का एकमात्र उद्देश्य अपने उत्पादों की बिक्री को बढ़ाना और अधिकाधिक लाभ कमाना ही होता है। विज्ञापन बाजार में प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देते हैं। विज्ञापनों से लाभ एवं हानि। विज्ञापनों के लाभ और हानि दोनों ही हैं। विज्ञापन जहां हमारी जानकारी बढ़ाते हैं, वहीं ये फिजूल खर्ची को भी बढ़ावा देते हैं। विज्ञापन में वस्तु की जितनी गुणवत्ता दर्शाई जाती है, वास्तव में वह नहीं होती। विज्ञापन लोगों को भ्रमित करते हैं। विज्ञापन स्त्रियों को बहुत लुभाते हैं। वे सौंदर्य प्रसाधनों की मोहक जाल में उलझ जाती हैं और आर्थिक हानि के साथ-साथ शारीरिक हानि भी उठाने को विवश हो जाती हैं। विज्ञापनों में अश्लीलता भी भरपूर होती है। विज्ञापनों ने नग्नता एवं हिंसा को बढ़ावा दिया है।
उपसंहार। विज्ञापन संबंधी स्पष्ट नीति बनाई जानी चाहिए। झूठे विज्ञापनों पर सरकारी नियंत्रण होना चाहिए तथा उनसे संबंधित कंपनियों को दंडित किया जाना चाहिए। विज्ञापन का दुरुपयोग रोका ही जाना चाहिए।